नमस्कार दोस्तों, यदि आप capf में सर्विस करते हैं और आपके पास में आयुष्मान कार्ड बना हुआ है और आप आयुष्मान कार्ड के थ्रू अगर आपने ट्रीटमेंट कराया है और फिर अगर आप मेडिकल क्लेम करना चाहते हैं तो ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि मैं इसमें पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ कि कैसे आप ऑनलाइन खुद अपने मोबाइल या लैपटॉप या पीसी से अपना आयुष्मान कार्ड के थ्रू कराए गए ट्रीटमेंट को का क्लेम जो है आप रेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, आपने कोई भी एक ब्राउज़र खोल देना है। जैसे कि मैं अपने मोबाइल में कर रहा हूँ, तो आपने अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र यूज़ करना है और उसके बाद में सर्च बटन में जा कर के आपने टाइप कर देना है W W dot T M S dot P M J dot G O V dot in login. ये लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप उसमें जा कर के डायरेक्ट क्लिक करके इस पेज पे आ जाएंगे। इस पेज में आने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर आपको दिखेगा A B P M J T M S, आपने यहाँ पे जाना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपके पास में नेक्स्ट पेज का इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो इंटरफेस मिलेगा, एक तो यहाँ पे दिया हुआ क्विक लिंक और एक दिया हुआ आपको लॉगिन। तो फिलहाल अभी क्या करना है, आपने क्विक लिंक वाले कॉलम में जाना है और आपने capf reimbursement login वाले ऑप्शन को आपने चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे हम इसको चूज़ कर लेंगे। चूज़ करने के बाद में दोबारा से जो है आप जाएंगे और यहाँ पे अब जो है आपने capf reimbursement login, क्योंकि आपने चूज़ किया था, उसका पेज यहाँ पे खुल जाएगा और यहाँ पे आपने अब लॉगिन टाइप पे क्लिक करना है। तो लॉगिन टाइप में यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके पास में दो ऑप्शन आएंगे, या तो आप आयुष्मान आईडी के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं या फिर आप अपनी फोर्स आईडी के थ्रू भी लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे फ़िलहाल मैं अपनी फोर्स आईडी के थ्रू लॉगिन करूँगा। तो यहाँ मैं फोर्स आईडी क्लिक कर लूँगा। उसके बाद में आपने यहाँ पे अपना जो भी आपकी फोर्स आईडी है, यानी कि आपका जो फोर्स नंबर है वो आपने यहाँ पे टाइप कर देना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने अपना फोर्स नंबर भी टाइप कर दिया है और उसके बाद में नीचे आपने फोर्स टाइप, यानी कि कौन से डिपार्टमेंट में आप capf के अंदर में किस डिपार्टमेंट में सर्विस कर रहे हैं, वो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे क्योंकि सीआरपीएफ में सर्विस कर रहा हूँ तो मैं सीआरपीएफ को क्लिक कर दूँगा। इसके बाद में ये चीज़ फिलअप करने के बाद में आपने नेक्स्ट स्टेज में जाना है और आपने गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है डिपार्टमेंट में और आयुष्मान कार्ड में जो आपने नंबर डाला हुआ है उसमें एक ओटीपी आएगा जिसे आपको ओटीपी वाले सेक्शन में डालना होगा। तो देखिए दोस्तों, ये ओटीपी आ गया है। आपने इस ओटीपी को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में आपने ओटीपी सेक्शन में जाकर उसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक कैप्चा देखने को मिल जाएगा। इस कैप्चा को आपने जो है इस बॉक्स के अंदर में टाइप कर देना है। तो यहाँ पे हम इसको टाइप कर देंगे। टाइप करने का ऑप्शन दिया हुआ है तो फटाफट इसको हम टाइप कर देते हैं कि क्या कैप्चा था। तो यहाँ पे जो कैप्चा दिया है दोस्तों, देखिए दोस्तों, मैंने उसको जो है यहाँ पे टाइप करना स्टार्ट किया है।
तो देखिए यहाँ पे जो आपको कैप्चा दिया जाएगा उस कैप्चा को भी आपको इस कॉलम में यहाँ जो बॉक्स दिया गया है इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद में फिर आपने लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन क्लिक करने पे ये ओटीपी और आपने जो कैप्चा डाला है उसको ये वेरीफाई करेगा। वेरीफाई करने के बाद में आपके पास में इस तरह का पेज खुल जाएगा जिसके अंदर में आपकी पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपकी फ़ोटो होगी, आपका एड्रेस, आपका स्टेट, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, हर एक चीज़ यहाँ पे शो करेगा। आपने इसको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पे आपको जो है अब जिसका भी आपको क्लेम करना है, इट मीन्स पेशेंट का नेम को आपको सिलेक्ट करना है। तो पेशेंट नेम में जो है आपका नाम भी आ जाएगा, आपके फैमिली मेम्बर का नाम आ जाएगा। तो आप जिसका भी क्लेम करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूं कि मैं अपना खुद का ही क्लेम करना चाहता हूं तो मैं अपना नाम सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप है रिम्बर्समेंट टाइप, यानी कि आपको जो क्लेम करना दोस्तों वो कौन सा क्लेम करना। तो आपके पास दो ऑप्शन फिलहाल देखने को मिल रहे हैं। पहला है आउट पेशेंट डिटेल यानी जिसको बोलते हैं हम ओपीडी, और एक है in patient detail. Out patient detail यानी कि आप आए, आपने दवाइयाँ ली और उसके बाद अपने घर पे चले गए। और इन पेशेंट डिटेल यानी कि आप आए, आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी तो आपको जो है हॉस्पिटल में जो है एडमिट करना पड़ा और वहीं पे आपका ट्रीटमेंट चला। तो आप जो है जैसे भी आपका ट्रीटमेंट लिया गया उसके हिसाब से आपको यहाँ पे आपका जो है कॉलम को सिलेक्ट कर लेना। तो फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि मैं अभी ओपीडी वाला यानी कि आउट पेशेंट डिटेल वाला हो गया, यानी कि मैं हॉस्पिटल गया था, दवाइयाँ ली मैंने और फिर मैंने अपने घर बैठ कर के अपना इलाज कराया, रेगुलर इंटरवल में जा कर के अपना जो है डॉक्टर से मिलता था, दवाई लेता था और घर पे आकर के अपना ट्रीटमेंट करता था, तो वो हो गया ओपीडी। तो मैं ओपीडी वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेता हूँ और उसके बाद में नीचे आपको ग्रीन बॉक्स दे जाएगा रेज क्लेम, तो यहाँ पे मैं रेज क्लेम पे क्लिक कर दूँगा। रेज क्लेम पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास जो नेक्स्ट पेज आएगा उसमें सारी डिटेल्स जो है आपको भरनी होगी। उससे पहले ये चीज़ को वेरीफाई करेगा और वेरीफाई करने के बाद देखिए दोस्तों आपके पास में एक पेज खुल जाएगा। उस पेज के अंदर में हर एक चीज़ जो भी मांगी जाएगी उन चीज़ों को आपको जो है चीज़ों को क्लेम करना होगा। तो यहाँ देखिए दोस्तों अब आपके पास में जो पेज खोला है तो सबसे पहले तो पहला पेज है जो आपका डिटेल्स होती हैं वो आ जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट पेज में आपका आ जाता है बैंक अकाउंट डिटेल। तो बैंक अकाउंट डिटेल जो है वो ऑटोमेटिकली ही जो है फीड होती है, जो कि आपको भरनी नहीं होती है, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाती है। इसके बाद में एक आती है आपकी नेक्स्ट डिटेल में हॉस्पिटल की डिटेल। हॉस्पिटल डिटेल यानी यानी कि आप जिस भी हॉस्पिटल में आपने ट्रीटमेंट कराया है उस हॉस्पिटल की डिटेल को आपको यहाँ भरना होता है। तो सबसे पहला है आपका हॉस्पिटल स्टेट। तो आप जिस भी स्टेट में आपने ट्रीटमेंट कराया, फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि मैंने जो है ट्रीटमेंट जो है कराया था अपना हिमाचल प्रदेश में, उसके बाद में किस डिस्ट्रिक्ट में कराया है तो उसका डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पे भर सकते हो। तो हिमाचल प्रदेश के मान लीजिए कि मैंने कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में अपने ट्रीटमेंट कराया था। और नेक्स्ट है हॉस्पिटल यानी कि हॉस्पिटल का नाम। अगर इस लिस्ट के अंदर में आपका हॉस्पिटल का नाम आ रहा है तो वेल एंड गुड है, और अगर नहीं आता है तो सबसे नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा इसी कॉलम के अंदर में अदर्स, तो आप अदर्स पे क्लिक कर सकते हैं। क्योंकि मेरे को अपने हॉस्पिटल का नाम है याद है तो मैं एस एम ई आई हॉस्पिटल कांगड़ा पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद में यहाँ मेरे हॉस्पिटल का नाम भी आ जाएगा। नेक्स्ट पेज में हम चलेंगे आगे, तो अब आएगा इन्वेस्टिगेशन डायग्नोस्टिक। आपके पास जो भी इन्वेस्टिगेशन की गई थी उसके डायग्नोस्टिक के बिल, उसका डेट जो भी होंगे वो आपको डालने होंगे। तो यहाँ पे आप सबसे पहले आपको बिल नंबर डाल देना है, जो भी आपका बिल होगा। उसके बाद में कौन सा बिल टाइप था वो आपको यहाँ पे लिखा हुआ है कि इनवॉइस बिल टाइप, बिल की डेट क्या थी वो आपको डाल देनी है, और डायग्नोस्टिक जो भी आपके पास में डॉक्यूमेंट्स है वो भी आपके आपको यहाँ पे डाल देने हैं। इसके बाद में कितनी कॉस्ट है आपकी वो भी आपको यहाँ पे डालने की, मेरे इन्वेस्टिगेशन के जो चार्जेस थे उसके इतने रुपए लगे हैं। ये हो जाने के बाद में आपने ऐड इन्वेस्टिगेशन डायग्नोस्टिक, यानी कि किसी किसी पेशेंट के ऐसे भी होते हैं कि एक बिल नहीं होगा, उसके पाँच बिल होंगे, छः बिल होंगे, तो आपने हर बार अपने अपने बिल वाइज इन चीज़ों को डिटेल को भर देना है जो कॉलम दिए गए हैं, और यहाँ पे ऐड इन्वेस्टिगेशन डायग्नोस्टिक पे क्लिक कर देना है। उससे क्या होगा कि वो आपका बिल ऐड हो जाएगा। उसके बाद दोबारा अगर आपको बिल ऐड करना है तो सेम आपको फिर से जो इसी सेम इस कॉलम को भरना है और ऐड इन्वेस्टिगेशन डायग्नोस्टिक पे क्लिक कर देना है, तो आपका दूसरा बिल भी ऐड हो जाएगा। तो ऐसे आप कितने भी बिल होंगे आप उसको वन बाय वन ऐड कर सकते हैं। इसके बाद में जब आप पूरे बिल ऐड कर देंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आपकी टोटल अमाउंट जो है, आपने जितना भी आपने बिल लगाया है डायग्नोस्टिक के, उसका अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा। अब आता है फार्मेसी चार्ज, यानी कि जो दवाइयाँ ली होंगी दोस्तों उसका क्या चार्जेस रहेगा। तो उसका भी सेम पैटर्न है दोस्तों। यहाँ पे आपने बिल नंबर डालना है, बिल क्या टाइप है, डेट डाल देनी है, मेडिसिन की लिस्ट यानी कि कौन कौन सी दवाइयाँ हैं उसकी लिस्ट आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। जहाँ आप क्लिक करेंगे तो कौन कौन सी दवाइयाँ आपने यूज़ करी उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा, तो उसके नाम को आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद में मेडिसिन जो आपने ली थी वो कौन से ब्रांड की है, कितनी मेडिसिन ली है। फॉर एग्जांपल अगर आपने मेडिसिन जो है क्वांटिटी दिखा देनी है यहाँ पे कि आपने जो है यहाँ पे पाँच मेडिसिन ली थी और एक मेडिसिन का रेट जो है फोर्टी फाइव रुपीज़ था, तो आपको यहाँ पे अमाउंट डालना होगा। ये मैंने एक एग्जांपल तौर पर बताया, हो सकता है किसी ने पाँच ना लेकर किसी ने जो है सौ मेडिसिन जो टोटल जो सौ मेडिकल मेडिसिन यूज़ करी हैं और एक मेडिसिन जो उसने यूज़ की थी उसमें एक मेडिसिन का प्राइस जो है आठ रुपये था, तो एक मेडिसिन यानी कि यूनिट कॉस्ट आपको यहाँ पे डालनी है और सेम पैटर्न पे आपको यहाँ पे ऐड फार्मेसी पे क्लिक करना है, तो आपका जो बिल होगा वो ऐड ऑन हो जाएगा। ऐसे ही दूसरा बिल होगा तो उसको भी सेम प्रोसेस में डिटेल मांगी गई है, आपने भर देना है और उसके बाद में ऐड फार्मेसी पे क्लिक करना है। तो जैसे आपका इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स के बिल आपने वन बाय वन ऐड किए थे, सेम पैटर्न में आपने फार्मेसी चार्जेस के भी बिल ऐड करने और आपके बिल यहाँ पे आ जाएंगे। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपकी टोटल अमाउंट कितनी होती है वो यहाँ पे शो होने लग जाएगी। उसके बाद में और कोई एलाइड चार्जेस अगर आपसे हॉस्पिटल में लिए गए हैं वो भी आप यहाँ पे सेम प्रोसेस में भर सकते हैं। कॉलम भर दीजिए और ऐड अदर्स पे क्लिक करते जाइए और उसमें वो ऐड हो जाएगा। टोटल अमाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट में एडमिशन डिटेल आएगी, यानी कि डेट ऑफ ओपीडी कब से आपने ट्रीटमेंट करना स्टार्ट किया था वो दोनों डेट यहाँ पे आपने डाल देनी है। इसके बाद में आएगा आपका टोटल चार्जेस। जब आप ऊपर वाले कॉलम को दोस्तों भर देंगे तो ऑटोमेटिकली सारा ये कॉलम जो है आपका जो बिल का जो अमाउंट है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे वो ले लेगा। रिमार्क्स में अगर आप कुछ डालना चाहते हैं तो आप इसको लिख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे जो एक सर्टिफिकेट होता है जिसको आपको ओके करना होता है कि हाँ भाई मैंने जिस चीज़ को पढ़ लिया, जो डॉक्यूमेंट मैंने डाले हैं वो सही है और मैंने कोई भी ऐसा क्लेम जो है गलत नहीं किया। इसके बाद में एक्शन टाइप पे क्लिक करना है। एक्शन टाइप पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इनिशिएट क्लेम पे क्लिक करना है और ऐड अटैचमेंट टू सबमिट। यहाँ पे अगर आपके कोई डॉक्यूमेंट्स हैं उन सबको आपको डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा तो यहाँ पे आपको ऐड अटैचमेंट टू सबमिट पे क्लिक कर देना है। जब यहाँ पे हम इसको क्लिक करेंगे तो जो भी आपके अटैचमेंट्स हैं, मान लीजिए कि डेट ऑफ ओपीडी का था या कोई भी कोई चीज़ें थी वो आप डालना चाहते हैं वो उसमें डाल देंगे। डालने के बाद में लास्ट में जब आप इसको पढ़ लेते हैं कि भाई मैंने हर एक चीज़ देख ली है और सब चीज़ें ठीक हैं, तब आपने क्या करना है, सबसे ऊपर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा रेस क्लेम का ओपन ऑप्शन। आपने रेस क्लेम पे क्लिक करना है और आपका जो आपने क्लेम है किया, किया कर रहे हैं वो क्लेम रेज हो जाएगा। अब जब आपने रेस क्लेम कर लिया दोस्तों तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे एक नंबर दिख रहा है, ये नंबर जो दिया गया है इस नंबर को आपने नोट डाउन कर देना है और नोट डाउन करने के बाद में आप इसको ट्रैक कर सकते हैं कि कैसे मैं इस चीज़ को ट्रैक कर सकता हूँ कि मैंने जो क्लेम किया था उसका क्या स्टेटस है। तो कुछ नहीं करना दोस्तों, सिंपली ये तीन लाइन दिख रही है, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद में आपने ये जाकर के ट्रैक क्लेम पे क्लिक कर देना है कि ट्रैक जो आपने क्लेम किया उसको आप ट्रैक करेंगे कि मेरा जो है जो मैंने क्लेम किया था उसकी अभी क्या स्थिति हो रखी है। तो आपको जब ट्रैक क्लेम पे क्लिक करेंगे तो उसमें जो भी ऑप्शन मांगे जाएंगे, आपका नंबर जो क्रिएट किया गया है वो नंबर आपने डाल देना है और वहाँ डालने के बाद आप इसको जब सबमिट करेंगे तो आप अपने ट्रैक को भी क्लेम कर पाएंगे। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था जिसको आपको करना होता है। और आपको जब आयुष्मान कार्ड से कोई ट्रीटमेंट लेना है दोस्तों तो उससे पहले आपको अपना आयुष्मान कार्ड जो है एक्टिवेट करना होगा। तो उसके एक सिंपल सा ऑप्शन है, या तो आप एम्पैनल्ड हॉस्पिटल में जाइए वहाँ से अपना आयुष्मान एक्टिवेट कर लीजिए, या फिर अब तो कंपनी लेवल्स में और डिपार्टमेंट्स के अंदर भी जो है एजेंट्स हैं जो कि आपके आयुष्मान कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं। बस आपको अपने आधार कार्ड को अपने मोबाइल नंबर से लिंक करना होता है, क्योंकि बिना आधार कार्ड के आपका आयुष्मान कार्ड एक्टिवेट नहीं होता। तो बहुत अच्छी सुविधा दी गई है भारत सरकार के द्वारा, आपने इस चीज़ को ज़रूर कर लेना है जिससे कि आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को फाइनेंशियल बेनिफिट मिल जाएगा अगर कोई मेडिकल ट्रीटमेंट करनी पड़ती है। दोस्तों फिलहाल के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल में आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि फ्यूचर में ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से बताता रहूँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।